सब्सक्राइब करें Science With VMS चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर वीडियोस।
चलिए देखिए ये क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, if 3x is equal to cos theta and 3 upon x is equal to cot, oh, 3x is equal to cosec theta and 3 upon x is equal to cot theta, ठीक है, find the value of 3 whole multiplied by x square minus 1 upon x square। ठीक है, बहुत ही ज्यादा आसान क्वेश्चन है सर। कैसे आसान है सर? आप देख के लग रहा होगा कि बहुत आसान है, स्क्वायर स्क्वायर है, दोनों को इक्वेट करके स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड मार देंगे और आंसर आ जाएगा। नहीं सर, उतना इजी होता तो आप देखने ही नहीं आते क्वेश्चन को, है ना। और क्वेश्चन नंबर 27 भी है सर, आया हुआ है क्या सीबीएसई में? नहीं सर, सीबीएसई में आया हुआ नहीं है, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। पहले हमको गिवन क्या क्या है सर वो लिखते हैं। तो गिवन है हमको सर, गिवन है, क्या गिवन है सर? पहली बार हम गिवन लिख रहे हैं सर, क्या लिख रहे हैं? 3x is equal to cosec theta, है ना। हाँ, तो इसको क्या लिख सकते हैं, ये x, अ, 3 इधर मल्टीप्लाई में, इधर आके डिवाइड में, तो हमको x का वैल्यू यहां से मिल जाएगा कि cosec theta बाय 3 हो जाएगा x का वैल्यू। मतलब ऐसे ही लिख दिए सर, ऐसे ही लिख दिए बस, बात जरूरत नहीं है आपको इसकी, लेकिन फिर भी लिख दिए, ठीक है। और देखिए आपको क्या गिवन है, हमको गिवन है 3 by x is equal to cot theta, ठीक है ना सर। हाँ सर, कोई दिक्कत नहीं है, ये गिवन है तो ये 3 इधर मल्टीप्लाई में, इधर आके डिवाइड में, तो 1 by x is equal to cot theta by 3, ठीक है। हाँ, अब आप पूछेगा ऐसा क्यों कर दिए सर, 1 बाय एक्स क्यों निकाले? क्योंकि सर हम अप्रोच कर रहे हैं किसकी तरफ, आंसर की तरफ। आप ये छोड़िए, हम दो तरीके से अभी इसको बनाएंगे, सिर्फ दो तरीके से, ठीक है। आप बोलेगा सर आप जिस तरीके से बनाएंगे वैसे बनाएंगे, नहीं सर, जैसे आप बनाइएगा ना वैसे भी हम बना के आपको दिखाएंगे। देखिए ये दिया है, यहाँ पे हमको x का वैल्यू चाहिए, यहाँ पे 1 बाय एक्स का वैल्यू चाहिए, लेकिन दोनों में स्क्वायर है सर, है ना सर, तो दिक्कत तो हो रहा है, है ना, लेकिन फिर भी हमारे पास x और 1 बाय एक्स का आ गया ना वैल्यू, है ना सर। हाँ आ गया सर, कोई दिक्कत नहीं है सर, ठीक है। चलिए अब बनाते हैं, क्या हमको इसका वैल्यू निकालना है, है ना। तो ये हमको दिया कि three x square minus one by x square, ठीक है। अब देखिए इसको एक तरीके से लिखते हैं, कैसे, three into x square minus one by x square का होल स्क्वायर। क्यों ऐसा लिख दिए सर आप, कहां से ले आए सर, दोनों पे स्क्वायर, वन पे स्क्वायर था क्या? नहीं सर, फिर भी ले आए आप, कैसे? क्योंकि वन का स्क्वायर तो वन ही होता है ना सर, है ना, तो वन बाय एक्स का होल स्क्वायर। और ऐसा लिखने का वजह क्या है सर, ये अप्रोच है हमारा किस तरफ, आंसर की तरफ। यहां देखिए एक्स का स्क्वायर है तो हम एक्स का वैल्यू रख के उसका होल स्क्वायर कर सकते हैं, है ना। वन बाय एक्स तो वन बाय एक्स का वैल्यू रख के उसका होल स्क्वायर कर देंगे, आंसर आ जाएगा सर, है ना। इतना आसान भी नहीं है सर, कैसे हंस रहे हैं आप, बोल रहे हैं आंसर आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये थ्री है, अब x का वैल्यू, x का वैल्यू है हमारा कॉसेक थीटा अपॉन थ्री, तो इसका क्या हो जाएगा सर, स्क्वायर हो जाएगा, माइनस वन अपॉन एक्स क्या है सर, cot theta, तो cot theta बाय थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। समझ में आया ना सर? हाँ सर, बहुत आसान हो गया सर। अब यहां से देखिए सर, यहां से देखिए कैसे बन जाता है तुरंत। यहां कॉसेक थीटा है, कॉसेक थीटा का स्क्वायर कॉसेक स्क्वायर थीटा है ना, तो यहां लिख देते हैं हम क्या, cosec, cosec square theta by three का स्क्वायर, ऊपर भी स्क्वायर नीचे भी स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा हमारा नाइन। ठीक है सर, बिल्कुल सर, कोई दिक्कत नहीं सर, कोई मारेगा ऐसा लिखने पे? नहीं सर, नहीं मारेगा आपको। तो देखिए अब आगे लिखते हैं क्या, कॉट का स्क्वायर, कॉट का स्क्वायर कॉट स्क्वायर थीटा है ना, हाँ सर, और नीचे थ्री है, थ्री का स्क्वायर फिर से क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा सर। ठीक है ना, हाँ सर, कोई दिक्कत नहीं सर, बिल्कुल नहीं। ये वाला थोड़ा बड़ा हो गया लग रहा है, चलिए अब ठीक है। चलिए अब यहां देखिए नीचे का बेस सेम है, तो बेस सेम है तो एलसीएम लीजिएगा तो नाइन ही आएगा, दोनों क्या हो जाएगा आपस में माइनस हो जाएगा। अब आपको दिख रहा होगा सर इंट्रो वाली वीडियो काम आएगी यहाँ पे, क्या काम आ गई सर इंट्रो वाली वीडियो? इंट्रो वाली वीडियो में हमने बोला था कि trigonometric identities cos square theta minus cot square theta is equal to क्या sir, what is this, one sir, one होता है, है ना। हाँ देखिए तीनों एक बार रिकैप करवा देते हैं आपको। Cos square theta plus sin square theta is equal to, हाँ cos square theta plus sin square theta is equal to one होता था, sec square theta minus tan square theta is equal to one होता था, और cosec square theta minus cot square theta भी वन होता था। तो हम लोगों ने यहां क्या लिख दिया इसको सिंपली, क्या सर, वन बाय नाइन, और ये थ्री इंटू में है तो थ्री इंटू में रहेगा, बिकॉज या since cosec square theta minus cot square theta is equal to one होता है। ठीक है, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, और आपका वैल्यू कितना आ गया सर, आपका वैल्यू आ गया वन अपॉन थ्री। किसका सर, जो दिया था उसका वैल्यू आ गया। ठीक है, कुछ नहीं किए सर, कुछ नहीं किए, x और वन अपॉन एक्स का वैल्यू निकाले, दोनों का वैल्यूज पुट किए और आंसर आ गया हमारा। ठीक है, तो चलिए दूसरे तरीके से एक बार अप्रोच करते हैं इसको जल्दी से। देखिए दूसरे तरीके से आप देखते हैं कि वी नो, क्या सर वी नो से ही स्टार्ट कर दिया क्वेश्चन। हाँ सर हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं कि cosec square theta minus cot square theta is equal to क्या होता है सर, वन होता है। अभी आप पूछेगा आपसे कोई कहां से आप सीख लिए ये, बोलिएगा सर अभी बताए आप, है ना। हाँ चलिए, तो देखिए ये होता है फॉर्मूला हमारा, हम लोगों ने ड्राइव भी किया है इसको इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में, आप देख सकते हैं जाके सिंपली मिल जाएगी आपको, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए देखिए ये हमारा cosec theta minus cot theta is equal to क्या होता है, वन होता है, स्क्वायर है दोनों पे। अब देखिए कॉसेक थीटा का वैल्यू आपको दिया है, कॉसेक थीटा का वैल्यू दिया है थ्री एक्स, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दिए, cot theta का वैल्यू दिया है three upon x, three upon x है, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दिए, इज इक्वल टू वन। देखिए दोनों पे स्क्वायर है सर, होल स्क्वायर है वो, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं cos theta का कॉसेक थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। हाँ अब देखिए थ्री का स्क्वायर नाइन, एक्स का square x square minus three का स्क्वायर नाइन, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है, is equal to one. अब आपको आंसर दिखने लगा होगा धीरे धीरे, ये भी नाइन ये भी नाइन, दोनों से नाइन कॉमन ले लिए, कॉमन आउट कर दिए, है ना। तो यहां बच गया x square minus one by x square is equal to one बच गया सर। अब आप बोलिएगा सर वहां तो थ्री था सर, आप यहाँ नाइन ले आए, गड़बड़ कर दिए क्या? हाँ सर थोड़ी सी गड़बड़ हो गई हमसे। देखिए क्या गड़बड़ हो गई। अब देखिए ये नाइन क्या है, नाइन को क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू थ्री लिख सकते हैं। ये हो गया x square minus x square is equal to one, जो था वही लिख दिए सर, ठीक है। हाँ अब देखिए ये थ्री इधर मल्टीप्लाई में जाके डिवाइड में, या दोनों साइड थ्री से डिवाइड कर दीजिए अगर आपको बुरा लग रहा है मेरा ये वचन तो, ठीक है। तो ये हम लोगों ने इधर लिख दिया, ये इधर आके थ्री से डिवाइड हो गया। तो आप देखिएगा three whole multiplied by x square minus one by x square, यही तो हमसे पूछा था जिसका वैल्यू वन बाय थ्री आ चुका है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।